milind deora के पार्टी छोड़ने से मुंबई कांग्रेस के नेताओं में खुशी का माहौल। कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता सुरेंद्र राजपूत का बयान। मुंबई में कांग्रेस पार्टी छोड़कर शिवसेना शिंदे गुट में शामिल होने वाले पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री मिलिंद देवड़ा के विषय में कई तरह की प्रतिक्रियाएं कांग्रेस पार्टी की ओर से मिल रही हैं। मुंबई के दौरे पर आए कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता सुरेंद्र राजपूत ने साफ शब्दों में कहा कि मिलिंद देवड़ा के पार्टी छोड़कर जाने से मुंबई कांग्रेस बहुत खुश है।
आप भी जानते हैं कि वो मुंबई के बाहर टीवी चैनलों पर कद्दावर कहे जाते हैं। अगर इतने कद्दावर थे तो दो दो बार टिकट उनको दिया गया, चुनाव क्यों हार गए? वो कद्दावर थे तो उनके नेतृत्व में मुंबई क्यों हारे? सच बात यह है कि हम अपने लीडरों का सम्मान करते हैं, लेकिन अगर वो छोड़ के जा रहे हैं और हमारे ऊपर आरोप लगा रहे हैं तो आज की डेट में उन्हें अपनी हैसियत भी देखनी चाहिए। पूरी मुंबई की कांग्रेस खुश है। पूरी मुंबई की कांग्रेस इस वक्त वर्षा गायकवाड़ जी के नेतृत्व में एक है, नेक है। हमारे सारे नेता एकजुट हुए, कोई भी शख्स उनके साथ नहीं गया। जो एक आधा गया वो भी पूछ के गया।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री sushil kumar shinde के कांग्रेस छोड़कर भाजपा में जाने की खबरों को उन्होंने पूरी तरह से अफवाह बताते हुए इसे गोदी मीडिया की साजिश बताया।
ये भारतीय जनता पार्टी द्वारा प्रदत्त जो गोदी मीडिया है उसका एक अपना कयास है। वो लोग पानी में लाठी मार रहे हैं। हम अपने सीनियर नेताओं को कभी भी मार्गदर्शक मंडल में नहीं डालते हैं और न ही उनके ऊपर अविश्वास करते हैं। sushil kumar shinde जी हों, ये हमारे बड़े वरिष्ठ नेता हैं और निश्चित तौर पर पार्टी में इनका अच्छा योगदान है और पार्टी इनके कामों का भी हमेशा ग्रहण करती है और अच्छी जगहों पर इन्हें रखा है, आगे भी रखा जाएगा।
surendra rajput mumbai congress के उत्तर भारतीय प्रकोष्ठ के अध्यक्ष एडवोकेट अवनीश तीर्थराज सिंह द्वारा उनके सम्मान में आयोजित एक प्रीति भोज में शामिल होने के लिए बुधवार की शाम जोगेश्वरी पश्चिम आए थे।
भाई, मैं तो आनंदित हूँ यहाँ सारे साथियों से मिलकर, आपसे, ये सारे अवनीश जी के साथी थे, रत्नेश भाई थे, सभी लोग थे यहाँ पर। और ये तो एक जिसको कहा जाए कांग्रेस का कार्यक्रम नहीं, ये अवनीश ने अपने साथियों के साथ एक हम लोग बैठे थे, चर्चा हुई, खाने पर चर्चा हुई, बढ़िया खाना खाया गया और साथ में अहद लिया गया कि करते भी चलो, बढ़ते भी चलो, बाजू भी बहुत हैं, सर भी बहुत, और चलते ही चलो कि अब डेरे मंजिल पे ही डाले जाएंगे।
इस कार्यक्रम में मुंबई कांग्रेस के वरिष्ठ नेता RatneshSingh और सैयद सलमान के अलावा बड़ी तादाद में कांग्रेस पार्टी से जुड़े उत्तर भारतीय समाज के नेता मौजूद थे। Abid Naqvi, press9 news, Mumbai.